Hey guys, so welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपना मॉर्निंग से लेके आफ्टरनून तक का रूटीन। अभी जैसे कि रोशनी मेरी डॉटर का जो है ना स्कूल चल रहा है, तो सुबह से काफ़ी ज़्यादा मैं बिज़ी हो जाती हूँ फ्रेंड्स। तो I hope आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो फ्रेंड्स मॉर्निंग के सिक्स ए एम हो चुके हैं, मैं आई हूँ किचन में और सबसे पहले मैं बनाने वाली हूँ ब्रेकफास्ट Tiffin box recipe. तो ये वर्मीसली है, ये हल्का सा बारीक वाला है, बहुत ज़्यादा भी बारीक नहीं है। एक थोड़ा सा मोटा होता है, एक थोड़ा सा बारीक होता है फ्रेंड्स। तो बस इसको मैं बॉईल करके बनाती हूँ, मैंने कई बार शेयर भी किया है। इस तरह से बिल्कुल खिले खिले बनते हैं। तो बिल्कुल बॉइलिंग वाटर में जिस तरह से हम चाउमीन को करते हैं ना, सेम उसी प्रोसेस को करना है। मैंने इस वर्मीसली को डाला यानी सेवई को डाला है और इसी तरह से चलाते हुए ओनली एटी परसेंट कुक करना है। थोड़ा सा हल्दी ऐड कर लेंगे, अच्छा सा कलर आ जाता है। तो अगर ज़्यादा कुक करेंगे ना तो बाकी मसालों के साथ जब हम कुक करेंगे तो ये बहुत ज़्यादा चिपचिपा बनेगा। तो इसीलिए वर्मीसली हो या चाउमीन हो ना, उसे ओनली 80 टू 85 परसेंट ही कुक करना होता है। ओवर कुक करेंगे तो वो अच्छी नहीं बनती है। और बस इसको सेम अपना है ना जो ठंडे पानी से रन कर देना है ताकि ये जो गर्म से और ज़्यादा कुक ना हो जाए। और इसमें मैंने छन्नी में रखा है, इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा के बस रख देना है। तो इससे क्या होता है, ये चिपकता नहीं है। और बस इसको थोड़ा सा तड़का लगाएंगे फ्रेंड्स। थोड़ा सा तेल मैंने डाला है पैन में और इसमें डालूंगी मैं सरसों, थोड़ा सा जीरा ऐड कर लेते हैं और इसको अच्छे से क्रैकल होने देंगे। और ये वर्मीसली अगर ठंडा भी हो जाए ना तो बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर इसके बाद जब क्रैकल होने लगा है सरसों तो मैंने इसमें पीनट ऐड किया है यानी मूंगफली। मूंगफली मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, जैसे कि पोहा में हुआ, उपमा में हुआ, तो इसमें भी मैंने मूंगफली ऐड की है। इसको पकने के बाद मैंने इसमें डाला है हरी मिर्च और करी पत्ता को हल्का सा पका लेंगे। और अपने पसंद की कोई भी वेजिटेबल्स है ना वो ऐड कर सकते हैं, बारीक चॉप किया हुआ। मैंने इसमें डाला है गाजर, बीन्स, शिमला मिर्च और साथ में प्याज ऐड किया है। और इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे ताकि जो सब्जी है ना फटाफट से कुक हो जाए। और इसको चाहे तो ढककर भी पका सकते हुए या फिर चलाते हुए जब तक ये हल्का सा सॉफ्ट ना हो जाए। बहुत ज़्यादा मैं ओवर कुक नहीं करती हूँ कोई भी सब्जियों को, तो बस इसको थोड़ी देर ढक कर रख देना है। जब ये काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो जाए ना तब मैंने इसमें मटर डाला है, इसको भी थोड़ी देर मैं पका लूँगी। तो ये काफ़ी हद तक अच्छे से सॉफ्ट मटर है तो ये जल्दी पक जाएंगे। तो मटर भी सॉफ्ट हो चुका है। और अब मैं इसमें डालूंगी जो भी मसाले आपको पसंद है ना वो ऐड कीजिए। मैंने इसमें बस थोड़ा सा मिर्ची पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर ऐड किया है। और इसमें एक पाउच मैंने ऐड किया है मैगी का मैजिक मसाला, और इससे अच्छा सा टेस्ट आता है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको अच्छे से मिक्स किया मसालों को और बस इसमें डाल देंगे बॉईल किया हुआ वर्मीसली। और इसके बाद बाकी का स्वाद के हिसाब से नमक ऐड किया है। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, थोड़ी देर कुक करेंगे।
और बस इसमें धनिया पत्ता ऐड कीजिए और सर्व कीजिए। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी, इवन टिफ़िन के लिए भी ये परफेक्ट होता है। अगर आपको पसंद है तो इसमें थोड़ा सा टोमेटो केचप ज़रूर ऐड कीजिएगा फ्रेंड्स। तो मैंने इसमें थोड़ा सा टोमेटो केचप ऐड किया, इससे टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर टोमेटो केचप नहीं पसंद है तो थोड़ा सा लेमन जूस यानी नींबू का रस ऐड कर देते तो भी अच्छा लगता है, बट थोड़ा सा टोमेटो केचप से इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस इसको अच्छे से मिक्स किया, ये ऑलमोस्ट डन है। तो बस इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर लूँगी, अच्छा सा फ्रेशनेस देगा। और बस ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर मैं इसका टिफ़िन लगा दूँगी। तो यही होने वाला है आज का हमारा ब्रेकफास्ट, और साथ में टिफ़िन के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट होता है। तो ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर मैं प्लेटिंग करूँगी, रोशनी का टिफ़िन लगाऊँगी। तो रोशनी को अभी मैंने कॉर्नफ्लेक्स दूध दिया है फ्रेंड्स, वो अभी अपना करने वाली है ब्रेकफास्ट। जब तक ये जो थोड़ा सा ठंडा हो गया था मैंने निकाल लिया था और इसको टिफ़िन में मैं रख दूँगी। तो रोशनी को भी सुबह उठाने में मुझे बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होता। मेरे दोनों ही बच्चे ना, इवन मेरी बड़ी बेटी छोटी बेटी ये रोशनी अपने आप से ही उठ जाती है, नहाना धोना ऐसा नहीं कि मुझे सुबह उठाना पड़ता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ज़्यादा सिंसियर है तो सारा कुछ अपना वो खुद से ही कर लेती है, बस चोटी वगैरह मैं कर देती हूँ उसको। तो बस ये हो चुका है फ्रेंड्स उसका टिफ़िन तैयार। मैंने कुकीज़ बनाई थी पिछले वीडियो में, ये होममेड कुकीज़ है, आप ट्राई कर सकते हो मेरे पिछले वीडियो को देख के। और साथ में वर्मीसेली है और मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स रख दिए थे। रोशनी अपना तैयार हुई और गई, उसका टिफ़िन वगैरह सारा कुछ पैक हो चुका था ऑलरेडी, और वो निकली स्कूल में। और फिर इसके बाद जो बाकी का काम है ना वो मैंने निपटा लिया था। और सुबह सुबह काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा हेक्टिक होता है, काम बहुत ज़्यादा रहता है। और मैंने शाम को जो है ना वेजिटेबल्स वाले दे के गए थे सब्जी वाले, और कुछ सब्जियां मैंने मंगाई थी, गाजर है, शिमला मिर्च, तो ये सारे जो ऑर्गेनाइज़र है ना फ्रिज ऑर्गेनाइज़र मैंने वॉश करके रख दिया था। और बस इसको थोड़ा सा जमा दूँगी इन सबको। और सुबह जितना हो सके ये सारा कुछ काम कर लो तो अच्छा रहता है, बाकी का टाइम तो फिर बहुत देर हो जाती है वैसे भी। तो अभी विंटर में काफ़ी ज़्यादा जो है ना अच्छे वेजिटेबल्स आते हैं बिल्कुल फ्रेश।
और
अभी तो जैसे लाल गाजर आते हैं और समर में ऑरेंज गाजर आते हैं ना, तो वो भी मैं मंगाती हूँ, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें जैसे हम बनाते हैं, चाउमीन हुआ, मैगी हुआ, तो मैं काफ़ी सारा जो है ना वेजिटेबल्स ऐड करके बनाती हूँ, जिसमें कि जैसे समर में मिलता है ऑरेंज गाजर, तब भी मैं ज़रूर मंगाती हूँ। और शिमला मिर्च तो वैसे भी ऑल सीज़न में मिलता है, तो इसका कोई टेंशन नहीं है। तो बीन्स, शिमला मिर्च और ये जो गाजर है ना अक्सर मेरे जो फ्रिज में रखा ही रहता है। तो बस फ्रेंड्स सुबह का जो भी काम है ना सारा कुछ मैंने कर लिया था, ये ऑर्गेनाइज़ वगैरह ये भी सारा कुछ मैंने रख दिया है, वेजिटेबल्स वगैरह जो भी आए हैं, जैसे कि मैं फ़ोन पर ही बोल देती हूँ, लिख देती हूँ जो भी है ना सब्जी वाले को, तो वो दे के चले जाते हैं। बिल्कुल फ्रेश फ्रेश मंगाती हूँ, दो तीन दिन के लिए हो जाता है, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं मंगाती हूँ, क्योंकि जब रेगुलर ही हमें मंगाना है तो ज़्यादा मंगा के कोई मतलब ही नहीं है। इससे अच्छा फ्रेश मंगा लिया जाए और जब बोलते हैं तब देकर चले जाते हैं। तो मुझे अच्छा खासा बिल्कुल फ्रेश सा वेजिटेबल घर पर ही आके दे के जाते हैं।
तो ये एक अच्छा हो गया, आजकल सब चीज़ें ना जो है कि ऑनलाइन में ही मिल जाती है, फ़ोन करो और हाज़िर हो जाता है। और इसके बाद बस मेरा नहाना धोना हुआ और बाद में पापा आए थे आज, तो फिर मैंने वर्मीसली को गर्म करके साथ में चाय भी मैंने ऑलरेडी बना ली थी, उनको मैंने नाश्ता दे दिया। और अब मैं करने वाली हूँ अपना ब्रेकफास्ट। तो करीब नौ के करीब बज चुका है फ्रेंड्स। तो आज मैंने हेयर वॉश किया था, आज सुबह की पूजा रोशनी ने ही की थी फ्रेंड्स। तो आज मैंने थोड़ा सा जो है ना शैम्पू वगैरह किया था, तो मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा गीले हैं। और बस मेरा ब्रेकफास्ट हुआ। इसके बाद ना कोरियर वाले आए थे फ्रेंड्स, और ये मैंने परचेज़ किया था। अभी जैसे कि यहाँ काफ़ी ज़्यादा ठंड है, तो मैंने अपने लिए और रोशनी के लिए ये कॉम्बो वाला एक स्लीपर मंगाया था, पेयर ऑफ टू। और ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट सा मटेरियल है, एक्चुअली लाइट वेट है और अभी ठंड है ना काफ़ी ज़्यादा। तो मेरा तो फ्रेंड्स समर हो या विंटर हो, मैं अक्सर स्लीपर वेयर करती हूँ। बेड से नीचे उतरते ही मैं स्लीपर डालती हूँ और अभी विंटर है तो मैं तो सॉक्स भी पहनती हूँ। तो मैंने सोचा कि एक फ़र वाला लिया जाए और मैंने चूज़ किया था ये कॉम्बो, और रोशनी के लिए हो जाएगा, एक मेरे लिए हो जाएगा। तो जैसे कि हम मॉम होते हैं ना, अक्सर हम जब कुछ भी चीज़ें या खाना बनाते हैं इवन या कुछ शॉपिंग भी करते हैं, सबसे पहले हमें ख्याल आता है अपने बच्चों का कि चलो उसके लिए भी कर लिया जाए, उसके लिए भी ले लिया जाए। तो बस जब मैं परचेस कर रही थी, क्योंकि मुझे ठंड ज़्यादातर मुझे पैरों में लगती है, तो मैं सॉक्स ज़रूर पहनती हूँ। तो फ्रेंड्स विंटर का टाइम है और मैंने सोचा चलो कॉम्बो ख़रीदा जाए, मेरे और रोशनी के लिए दोनों के लिए हो जाएगा। तो उसने बोला मुझे तो ज़ेबरा प्रिंट वाला पसंद है, तो मैंने बोला ठीक है भाई, जो पहनना है पहन लेना। मैंने तो एक अपना चूज़ कर लिया रेड वाला, उसने अपना ये चूज़ कर लिया। तो काफ़ी अच्छा है, लाइट वेट है, सॉफ्ट है, फ़र है और थोड़ा सा अच्छा वार्मथ रखेगा आपके पैरों को। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और ये मैंने परचेज़ किया Meesho से। तो फ्रेंड्स अब मैं करने वाली हूँ लंच की तैयारी। तो करीब बारह बज चुके हैं और मेरे पास एक्चुअली मटर है ऑलरेडी, तो फिर मैंने छील भी लिया था। और इसके बाद आज मैं बनाने वाली हूँ जैसे कि पनीर है तो Sahi Paneer बनाऊँगी सबसे पहले, और इसके बाद निमोने की सब्ज़ी होती है ना, मटर का निमोना, वो बनाऊँगी, यानी मटर की दाल भी कह लीजिए। और बिल्कुल सिंपल तरीके से आज मैं बताऊंगी Sahi Paneer, और एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी टेंशन फ्री होके आप बनाइए, फ्यू मिनट्स में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो बस मैंने फटाफट से ये कट कर लिया और ये फ्लेवर देने वाला है जो टेस्ट है ना, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का। तो पनीर को कट करके रख लिया है और मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं। उसको सबसे पहले मैं मसाला तैयार करने वाली हूँ Sahi Paneer का। और दो टमाटर को बस चॉप करके मैंने मिक्सी में डाला है और इसमें थोड़ा सा मैं काजू ऐड करने वाली हूँ। बहुत ही क्विक और इजी सी Sahi Paneer आप घर पर बना सकते हो रेस्टोरेंट स्टाइल का। तो छः से सात काजू लिया है। थोड़ा सा मैंने एक बड़े चम्मच के करीब मगज होता है ना, जो सफ़ेद कलर का होता है मगज के बीज, वो मैंने डाले हैं। और बस इसको मैं पीस लूँगी। आप चाहे तो हल्का सा पानी ऐड कर सकते हैं, बट टमाटर है ना तो इसमें अच्छे से बिल्कुल ब्लेंड कर लेना है। तो बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बनकर तैयार है फ्रेंड्स। और इसमें अलग से कोई भी आपको फ्राई करना नहीं होगा, कुछ भी नहीं करना होगा, बहुत ही फटाफट से बनने वाली ये रेसिपी है।
तो बस मैंने इसमें तेल डाला है पैन में। जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाए ना, तब इसमें जो खड़े मसाले होते हैं ना, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, काली मिर्च, दालचीनी और साथ में इसमें जीरा वगैरह वो मैं ना ऐड कर दूँगी। आप चाहे तो जब इसको फ्राई कर लेते हो ना, ये कई बार मुंह में भी आता है, तो फ्राई करने के बाद इसका जो फ्लेवर आ जाता है तेल में, तो आप इसको निकाल भी सकते हो। तो बस इन सबको पकने के बाद मैंने इसमें ऐड करूँगी प्याज का पेस्ट है मेरे पास, ऑलरेडी मैंने करके रख लिया था। तो ये जो खड़े मसाले ये भी बहुत ज़्यादा चटकता है, कई बार उड़ता है बहुत ज़्यादा, जैसे तेल में फटता है, तो इससे भी दूर रहिएगा। तो बस मैंने प्याज का पेस्ट ऐड किया है और इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट करीब ऐड किया है। तो दो प्याज का करीब मैंने पेस्ट बनाया था और थोड़ा सा वन टीस्पून के करीब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट मेरे पास था, वो ऐड करके अच्छा सा ब्राउन होने तक मैंने इन सबको पका लिया है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी जो टमाटर, मगज और काजू वगैरह का पेस्ट था ना, उसको मैं ऐड करने वाली हूँ। और इसमें मिर्ची पाउडर मैंने अच्छा खासा डाला है फ्रेंड्स। आप चाहे तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा कलर के लिए भी डाल सकते हो। कश्मीरी लाल मिर्च से अच्छा सा कलर आ जाता है। तो अभी तो फ़िलहाल मैंने जो तीखी वाली जो मिर्च होती है ना, वो ऐड किया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड किया है, नमक ऐड किया है स्वाद के हिसाब से, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, यही जो बेसिक से मसाले होते हैं इन सबको डालकर अच्छे से चला लिया है। और इसमें थोड़ा सा मैं पानी ऐड करने वाली हूँ और इसके बाद इस मसाले को अच्छे से कम से कम पाँच से सात मिनट करीब पकाना है, जब तक इसमें से जो है ना अच्छे से जो कच्चापन है सारा कुछ निकल जाएगा और जो टमाटर का जो है ना रॉनेस है वो भी चला जाता है, अच्छे से कुक हो जाएगा, तब तक इसे पकाना है। तो बीच बीच में मैंने चला लिया था, तो बीच में चलाना भी ज़रूरी है चेक करते हुए। और कई बार होता है ना कि मसाले जल जाते हैं, नीचे बैठ जाते हैं काजू वगैरह का पेस्ट। तो इसके बाद मैंने ना थोड़े से तेल में बिल्कुल हाई फ्लेम पर पनीर के क्यूब्स को थोड़ा सा फ्राई कर लिया था। इसके बाद थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक ऐड करके और इसको अच्छे से फ्राई करके बस ये जो मसाले भी है, एक तरफ का जो शाही मसाला जो है ना वो भी तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं ऑयल भी सेपरेट हो जाता है फ्रेंड्स इसमें से। तो इसके बाद बस मैं ये फ्राई किया हुआ थोड़े से मसाले वाले जो पनीर है ना वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। फ्राई करके कोई भी चीज़ अगर आप बनाते हो ना पनीर का, जैसे कि मटर पनीर हुआ, इवन जो पालक पनीर में भी फ्राई किया हुआ अगर थोड़ा सा डाल देंगे ना तो वो ज़्यादा अच्छा टेस्टी लगता है मुझे तो पर्सनली। तो इस तरह से ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। इसके बाद मैंने डाला है थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है और ये किचन किंग का मसाला ऐड किया है फ्रेंड्स, थोड़ा सा इससे अच्छा सा टेस्ट आ जाने वाला है। और इसमें थोड़ा सा मैं डालने वाली हूँ कसूरी मेथी और इससे अच्छा सा फ्रेशनेस आता है, टेस्ट और भी बढ़ जाता है। पनीर की सब्ज़ी में कसूरी मेथी तो मस्ट है, बिल्कुल कंपलसरी है, इसको डालिए, अच्छा सा फ्लेवर आता है। बस इसको हल्के हाथों से मिक्स करना है और ये फटाफट से शाही पनीर बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड्स।
तो बस और कुछ देर हमें पकाना होगा। थोड़ा सा पानी डाल दिया है मैंने करीब एक बोल के करीब और इसको बस थोड़ा सा मिक्स करके इसको ढक दीजिए। पाँच से सात मिनट कुक होने दीजिए मीडियम फ्लेम पर। ये हल्का सा थिक हो जाएगा और जो भी मसाले का फ्लेवर है ना वो भी पनीर में आ जाएगा। तो बस इसको ढककर मैं रख दूँगी और ये बनकर तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। और इसमें रिचनेस देने के लिए जैसे कि ये जो रेस्टोरेंट में रहता है ना, इसमें थोड़ा सा क्रीम ऐड कर सकते हो आप, जो अच्छा सा टेस्ट देता है। तो आप देख सकते हो वैसे भी काफ़ी ज़्यादा रिच बना है। इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करने वाली हूँ क्रीम, जो इसके टेक्सचर को इम्प्रूव करेगा। साथ में जब आप खाओगे ना तो बिल्कुल वेलवेटी टेक्सचर होगा और टेस्ट वाइज ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फटाफट से बनने वाली ये रेस्टोरेंट स्टाइल Sahi Paneer बस तैयार है फ्रेंड्स। तो ये ऑलमोस्ट डन है। बस थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता ऐड किया था और इसे डिश आउट कर लेती हूँ एक बोल में। ऊपर से ऐड कीजिए थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ा सा फ्रेश क्रीम और ये बिल्कुल look wise tasty, rich and creamy बनकर सब्जी तैयार है Sahi Paneer की। तो गाइज़ लीजिए घर पर ही मज़ा रेस्टोरेंट का, बिल्कुल कहीं जाने की भी ज़रूरत नहीं है और घर बैठे ही बिल्कुल इजी तरीके से ये बनकर तैयार है, आप देख ही सकते हो। तो इसको पूरी पराठे नान रोटी के साथ काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो अब मैं बनाने वाली हूँ निमोने की सब्ज़ी, मटर का निमोना। तो थोड़ा सा मैंने तेल डाला है और इसमें ना मैंने ये मटर ऐड किया है, बिल्कुल अच्छा खासा ये फ्रेश मटर है। और हल्का सा नमक डालकर बस इसको मैं थोड़ा सा चला के ना ढक कर रख दूँगी ताकि ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाए बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। तो जब ये अच्छा सा सॉफ्ट हो जाएगा ना मैं इसको निकाल लूँगी। सबका अलग अलग तरीका होता है फ्रेंड्स बनाने का और मैं भी थोड़ा सा ट्विस्ट देकर बनाती हूँ। तो मैंने इसको हल्का सा भुनने के बाद स्लो फ्लेम पर बस इसे निकाल लिया एक प्लेट में। जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब मैं इसको पीसूँगी। थोड़ा सा मैंने हरी मिर्च और साथ में इसमें धनिया ऐड करके मैं पीस लूँगी। और ये निमोने की सब्ज़ी भी आप फटाफट से बना सकते हो। तो तीन से चार मैंने हरी मिर्च लिया था, थोड़ा सा धनिया पत्ता मटर के साथ पीस लूँगी। थोड़ा सा भून लेने के बाद क्या होता है ना, मटर का जो कच्चापन है वो निकल जाता है और सब्ज़ी भी आप फटाफट से बन जाती है। तो इस तरह से हल्का सा मैंने दरदरा रखा है ताकि थोड़ा सा मटर का भी बाइट आए। बहुत ज़्यादा मैं पेस्ट नहीं करने वाली हूँ। तो इस तरह से मैंने थोड़ा सा दरदरा पीस लिया है फ्रेंड्स। अब थोड़े से ऑयल में ना मैं आलू को फ्राई कर लूँगी। तो आलू मैंने पतले थोड़े से स्लाइस में रखे हैं और इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको चलाते हुए मैं पका लूँगी और फिर इसको निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। तो आप चाहे तो आलू को स्किप भी कर सकते हो, अगर आलू पसंद है तो इस तरह से फ्राई करके ऐड कीजिएगा, निमोने की सब्ज़ी में अच्छा सा टेस्ट आता है। और बस मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा तेल है ना वो निकाल दिया था, थोड़ा सा ही तेल रहने दिया है मैंने कढ़ाई में। इसमें जीरा ऐड किया है, थोड़ा सा हींग तेज़पत्ता ऐड कीजिए। और इसके बाद जो है ना मैंने पेस्ट एक्स्ट्रा करके रखा था एक्चुअली जो प्याज वगैरह का, तो उसको मैंने ऐड कर दिया प्याज का पेस्ट। और ये करीब एक बड़ा प्याज के करीब का पेस्ट है फ्रेंड्स। और थोड़ा सा इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक मैं पका लूँगी।
और इसके बाद वही बेसिक से मसाले हैं, Indian spices are common for all the vegetables and curry. तो बस मैंने इसमें थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वाद के हिसाब से नमक ऐड किया है, जिस हिसाब से आपको ग्रेवी रखना है। और इसको थोड़ी देर कुक करने के बाद मैंने इसमें ऐड किया है इसमें टमाटो प्यूरे, ये करीब दो मीडियम साइज़ के टमाटर का जो प्यूरे है ना वो मैंने ऐड किया है। और इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दिया है और इस मसाले को अच्छे से थोड़ा सा भून लूँगी। थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसको भूनूंगी ताकि अच्छे से कुक हो जाए प्रॉपरली। तो बस मैं इसमें अभी ऐड करने वाली हूँ थोड़ा सा जो फ्राई किया हुआ जो आलू है ना वो ऐड कर दूँगी और इसको ढक कर रख देंगे। इससे क्या होगा, जो बाकी का आलू है वो भी कुक हो जाएगा और इसमें फ्लेवर भी आ जाएंगे। तो इसको ढककर थोड़ी देर पका लिया था और बस इसके बाद पिसा हुआ जो मटर है ना, हल्का सा जो दरदरा है, बस उसको मैं ऐड करने वाली हूँ और इसको मिक्स कर लूँगी, क्योंकि ऑलरेडी ये भुना हुआ मटर है फ्रेंड्स, तो इसको अलग से कोई भुनने उनने की ज़रूरत भी नहीं है। तो बस इसमें ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा सा मिक्स करने के बाद पानी ऐड किया था करीब दो ग्लास के करीब। आपको जितना भी थिकनेस या पतली करी वाली ये नमूने की सब्ज़ी चाहिए उस हिसाब से कर सकते हो। और बस मैंने इसको फ्यू मिनट्स और कुक होने दिया, अराउंड फाइव टू सेवन मिनट्स में ये कुक हो चुका है। थोड़ा सा थिक हो चुकी है ये करी और ये मटर का Nimona बनकर तैयार है फ्रेंड्स। थोड़ा सा इसमें मटर का भी बाइट आएगा और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी सी बनती है और विंटर स्पेशल है, यूपी का फेमस है ये डिश एक्चुअली। तो ये बस तैयार है। इसमें मैंने धनिया पत्ता ऐड कर लिया था, थोड़ा सा ये थिक हो चुका है और ये चावल से खाने के लिए भी बिल्कुल परफेक्ट है। तो सब्जी वगैरह सब कुछ बनकर तैयार है और चावल भी मैंने ऑलरेडी बना लिए थे, बस अभी मैं पराठा करने वाली हूँ और आटा वगैरह भी मैंने करके रख लिया था। तो वैसे तो वो Sahi Paneer के साथ नान काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाता है, बट हाँ पराठे रोटी भी अच्छे ही जाएंगे। तो बस मैंने सोचा चलो आज पराठे बना लिए जाए। रोशनी तो जब आती है फ्रेंड्स उसको कोचिंग से लेके आती हूँ ना, तब गर्मा गर्म मैं सेक देती हूँ, क्योंकि इतने पहले से बना कर रखने का कोई मतलब नहीं है। सब्जी वगैरह तो फिर भी मैं अवन में गर्म करके दे देती हूँ, बट हाँ ये जो रोटी पराठे है कोशिश करती हूँ कि उसको गर्म बना कर ही सेक के दे दूँ। कई बार वो होता है ना कि वो रोटी नहीं खाती, बोलती मुझे सिर्फ चावल और दाल जो सब्जी वगैरह है वो दे दो, तो इस हिसाब से मैं पूछ कर ही उसको देती हूँ। तो अभी बस मैं पराठे पापा के हिसाब से मैं सेक रही हूँ और बस दो पराठे अभी मैंने सेके हैं। तो बस आज की हमारी ये लंच थाली मैं प्लेटिंग कर रही हूँ। ये है Sahi Paneer, साथ में मटर का Nimona है, गर्मा गर्म राइस है और पराठे हैं।
तो यही है आज की हमारी लंच थाली फ्रेंड्स और पापा को मैंने दे दिया था और इसके बाद थोड़ा बहुत जो है ना बाकी का काम जो रहता है लंच का, जो बर्तन है ना, जो बड़े बर्तन होते हैं जिसमें जैसे कि कढ़ाई हुआ, पैन हुआ, इन सबको मैं वॉश कर लेती हूँ पहले ही। और बाकी जो थोड़े बहुत जो प्लेट वगैरह रहते हैं, बोल वगैरह, वो तो फटाफट से हो जाते हैं। जो बड़े बर्तन होते हैं ना उसको थोड़ा सा टाइम लगता है। तो बस अभी मैं जो है ना क्लीन कर लेती हूँ सबको। तो फ्रेंड्स यही सब करते हुए टाइम हो जाता है, फिर रोशनी को कोचिंग से लाने का टाइम हो जाता है। और बस जितनी बार आप कुकिंग करते हो उतनी बार बर्तन निकलते हैं, उतनी बार आपको साफ़ सफाई करनी पड़ती है। तो बस ये मैंने दावत का बासमती राइस एक्चुअली मंगाया था, उसे मैं फ़िल कर दे रही हूँ। बहुत सारे व्यूवर्स मुझसे पूछते हैं कौन सा राइस आप यूज़ करते हो। तो स्पेशल कुकिंग जैसे कि बिरयानी हुआ, पुलाव हुआ, इन सब के लिए मैं दावत का लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस का ही यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स। तो आज का व्लॉग मैं ही एंड करती हूँ। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Love you all, take care, bye bye.